आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ इन खबर और मैं विष्णु शर्मा बात करूंगा RSS के उस कार्यक्रम की जिसकी बहुत दिनों से चर्चा थी, खासतौर पे जब से प्रणब मुखर्जी संघ मुख्यालय में गए थे भाषण देने, उसके बाद से ये चर्चा थी कि संघ एक कार्यक्रम करने जा रहा है जिसमें राहुल गांधी को भी बुलाएगा। राहुल गांधी आएंगे या नहीं, लेकिन नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने उस कार्यक्रम में पहुंचकर सबको चौंका दिया है। ये चर्चा चल रही थी आखिर तक कि किसको आना है किसको नहीं आना है। संघ ने सस्पेंस बनाए रखा और संघ ने जो सस्पेंस बनाए रखा कि कौन आएगा उसमें, मैं पहले बता दूं, ये कार्यक्रम है भविष्य का भारत संघ की नज़र में। संघ भारत का भविष्य किस तरह से देखता है, इसके लिए अलग अलग फील्ड के लोगों को, प्रसिद्ध हस्तियों को बुलाया जाना था। अब जो चेहरे वहां आना शुरू हुए हैं, कार्यक्रम शुरू हुआ है साढ़े पाँच बजे विज्ञान भवन में दिल्ली में, उसमें जो जो लोग पहुंचे हैं उनमें से नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने सबको इसलिए चौंकाया है कि नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने पहले भी उसी तरह चौंकाया था। शिवसेना प्रमुख बाला साहब ठाकरे की जीवनी में जो वो काम करने जा रहे हैं बायोपिक में, उसमें उनका रोल उन्होंने किया, तो उनका लुक उन्होंने शेयर किया था। दूसरी बार चौंकाया, उन्होंने कहीं भी ट्विटर पे ये मेंशन नहीं किया कि वो RSS के कार्यक्रम में भाग लेने जा रहे हैं। नवाजुद्दीन सिद्दीकी अकेले नहीं है इस कार्यक्रम में, जो लोग पहुंचे हैं फिल्मी दुनिया से, मैं आपको बता दूं, अनु मलिक पहुंचे हैं, मनीषा कोइराला पहुंची हैं, इसमें मनीष पॉल जो शो होस्ट करते हैं, अब तक तमाम इस तरह के कार्यक्रमों से वो दूर रहते थे, मनीष पॉल वहां पहुंचे हैं और रवि किशन वहां पहुंचे हैं। रवि किशन के अलावा बजरंग पुनिया स्पोर्ट्स से पहुंचे हैं। ऐसे तमाम हस्तियां वहां आना शुरू हो गई हैं। मधुर भंडारकर वहां पहुंच चुके हैं। इस तरह से RSS का एक कार्यक्रम तीन दिनों तक चलेगा, सत्रह, अठारह, उन्नीस सितंबर को, और मोहन भागवत खुद उस कार्यक्रम में सभी जो हस्तियां हैं उनसे चर्चा करेंगे, भविष्य में भारत कैसा होना चाहिए, संघ की सोच क्या है ये बताएंगे। इस तरह से जो और बाकी लोग आएंगे इस कार्यक्रम में, जो भी होगा हम आपको बताएंगे। ये थी अभी तक की अपडेट। देखते रहिए इंडिया न्यूज़, सब्सक्राइब करिए इन खबर। Thank you, नमस्कार।